कौन कहता है कि ये जो 100 करोड का क्लब है इसे हर को ही छू जाता है बॉक्स ओफिस पर कोई भी फिल्म रिलीज होती है वो 100 करोड क्लब को आसानी से पार कर लेती है वेल दोस्तों मुझे तो नहीं लगता क्योंकि अगर हम पास रिकॉर्ड चेक करें तो काफी जादा ऐसे सूपर स्टार्स हैं बड़े बड़े अक्टर्स हैं जिनकी फिल्म में 100 करोड के आकड़े को छू भी नहीं पाती चूने से पहले ही धराशाई हो जाती है बॉक्स ओफिस पर ऐसे में यहां पर भाईजान सर्मान कान ने फिर से एक रिकॉर्ड बना दिया टाइगर जिन्दा है 12th ऐसी कॉंजिकुटिव फिल्म है भाईजान की जिसने 100 करोड के दायरे को आसानी से छू लिया और वो भी तीसरे दिन भाई सबसे इंपोर्टन बात तीसरे दिन ही पार कर दिया यह जो आकड़ा है 100 करोड कलब का ऐसे में एक बात जो जहन में आती है मैं आपसे शेयर करता हूँ भाईजान 2010 से लेकर अभी तक की जितने भी फिल्में हैं वो सारी 100 करोड के उपर पार हुई है तो आगे आने वाले दिनों में यह दिखना बहुत जादा इंट्रस्टिंग होगा फैसिनेटिंग होगा कि भाईजान की और जो फिल्में आएंगी वो कितने जादा करोड कमा पाएगी टाइगर जिंदा है कितने जादा करोड का और बिजनस कर पाएगी तो पार हो गया अब 200, 300, 400, 500 जो भी आता है सारी चीजे आपको क्या लगता है नीचे कमें सेक्टन में अपने जियारा को जरूर बताएं क्योंकि आप और मैं YouTube की फैमली का हिस्सा है यूट्यूब की फैमली का हिस्सा है हम और मैं हूँ आपका सबसे छोटा सबसे नौटी सदस्स तो सपोर्ट करें बताएं कमेंट करके और फॉर मोर फिल्मी अपडेट मैं हू यार राहूल भोज फिल्मी आरा ओके